सार्वजनिक दुर्गा पूजा समिति बाजार टांड़ में इस वर्ष पर्यावरण को ध्यान में रखते हुए इको फ्रेंडली पंडाल का निर्माण किया जाएगा। 45 से 50 फीट की ऊंचाई वाले इस पंडाल में 12 फीट की प्रतिमा स्थापित की जाएगी। जिला स्तरीय सलाहकार समिति डीएलसीसी की बैठक समाहरणालय सभागार में डीसी शशि रंजन की अध्यक्षता में हुई। डीसी द्वारा जिला अंतर्गत पीएमईजीपी, एसएचजी समूहों को ऋण प्रदान करना, पीएम किसान लाभुकों को केसीसी से आच्छादित करना, पीएमईजीपी की उपलब्धि, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, आरसेटी के कार्य, सीडी रेशियो एवं अन्य विभिन्न कार्यों के अद्यतन स्थिति की समीक्षा की गई। धरती आबा भगवान बिरसा मुंडा के गांव उलिहातू में गुरुवार को 26वीं वाहिनी एसएसबी की डी समवाया द्वारा जन कल्याण कार्यक्रम के तहत हॉकी प्रतियोगिता का शुभारंभ किया गया, जिसमें कुल आठ टीमों ने हिस्सा लिया। झारखंड आंदोलनकारी सुसारन तोपनो के निधन की खबर मिलते ही उनके गांव दियांकेल में लोग जुटने लगे थे। बुधवार देर शाम को उनका निधन हो गया था। गुरुवार सुबह से उनके अंतिम दर्शन के लिए लोग पहुंच रहे थे। आसपास के गांवों के अलावा दूर दराज से लोग पहुंचे थे। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना के तहत लाभुक के परिजन को गुरुवार को एसबीआई तोरपा शाखा में दो लाख रुपए की सहायता राशि का चेक दिया गया। खूंटी में संत मैरिज नर्सिंग स्कूल के नए भवन का शिलान्यास गुरुवार को किया गया। यह भवन खूंटी के पतराटोली गंगा अस्पताल तजना नदी के पास निर्माण किया जाएगा। रनिया प्रखंड के अति सुदूर केनबांकी स्कूल टोली में विगत तीन माह से और बिरबांकी के लुपुनपीढ़ी में बिजली का ट्रांसफार्मर खराब। रनिया प्रखंड के डाहू पंचायत के सिमरटोली गांव में महिला विकास केंद्र के द्वारा ग्रामीणों को केचुआ खाद बनाने एवं उससे होने वाली फायदा के बारे में बताया गया। खूंटी जिला प्रशासन के द्वारा अनूठी पहल करते हुए गांव-गांव में मिनी लाइब्रेरी खोले जा रहे हैं। अब तक जिले में कुल सत्रह मिनी लाइब्रेरी खोले जा चुके हैं। झारखंड सरकार के श्रम, नियोजन, प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग की ओर से गुरुवार को स्थानीय बिरसा कॉलेज के छात्रों के लिए करियर और निबंधन हेतु कार्यक्रम का आयोजन किया गया। भारतीय जनता पार्टी जिला कार्यालय शनिवार को भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कार्यकाल के 20 साल पूरे होने के उपलक्ष्य पर एक बैठक का आयोजन किया जाएगा। प्रधानमंत्री आदिवासी आदर्श ग्राम योजना के तहत जिला के चिन्हित दो सौ चौवन ग्रामों को आदर्श ग्राम के रूप में विकसित किया जाना है।
झालसा, रांची निर्देश के आलोक में व्यवहार न्यायालय के प्रधान जिला एवं सत्र न्यायाधीश सह डालसा अध्यक्ष सत्य प्रकाश के मार्गदर्शन में पाँच दिवसीय स्पेशल मीडिएशन ड्राइव का 12 सितंबर को शुभारंभ किया जाएगा। यह मीडिएशन ड्राइव 12 सितंबर से 16 सितंबर तक चलेगा। पोषण माह अभियान के तहत गुरुवार को रनिया प्रखंड में बाल विकास परियोजना विभाग द्वारा बच्चों को कुपोषण से बचाने एवं उन्हें सही आहार देने के लिए लोगों में जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से पोषण जागरूकता रथ भ्रमण कार्यक्रम की शुरुआत हुई। रनिया प्रखंड कार्यालय परिसर से पोषण जागरूकता रथ को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया। जिला पशुपालन विभाग द्वारा जिले के विभिन्न प्रखंड अंतर्गत पंचायतों में अलग अलग निर्धारित तिथियों को दो दिवसीय विशेष पशु चिकित्सा शिविर का आयोजन किया जा रहा है। प्रखंड के सुप्रसिद्ध सोनमेर मेला को लेकर गुरुवार को ग्राम प्रधान पांडा मुंडा की अध्यक्षता में एक बैठक आयोजित हुई। बैठक में प्रत्येक वर्ष की भांति इस वर्ष भी मेला को शांति एवं सौहार्दपूर्ण लगाने को लेकर विचार विमर्श किया गया।
खूंटी जिले की सभी खबरों के लिए हमसे जुड़े। Please like, share and subscribe our channel.